जम्मू कश्मीर में निम्मो बाजगो जल्विद्दूत परियोजना किस नदी पर है तो निम्मो बाजगो जल्विद्दूत परियोजना है कौन सी नदी पर है उपसंस यहाँ पर देख लेते हैं तो option है सिंदू नदी, जेलम नदी, चेनाव नदी और जन्सकार नदी यहाँ पर options दे रखे हैं options में आपको बताना है कि निम्मो बाजगो जल्विदुत परियोजना कौन सी नदी पर है तो इसका correct answer हो जाएगा आपका सिंदू नदी पर यहाँ जल्विदुत परियोजना इस्थित है next आता है गांधी सागर बांध जो गांधी सागर बांध है निम्मलखित मैंसे किस एक का भाग है तो options हैं दामोदर घाटी परियोजना, कोसी परियोजना, चंबल परियोजना, भागडा नागल परियोजना तो गांधी सागर जो बांध है वो किस का एक भाग है तो यहाँ options correct आपका हो जाएगा चंबल परियोजना चंबल परियोजना का ही भाग है गांदी सागर बांध नेक्स आता है निम्न में से कौनसी नदी अरब सागर में गिरती है यहां अरब सागर की बात की गई है तो कौनसी नदी अरब सागर में गिरती है options हैं बाडगंगा पश्चिमी बनास बामनी और बनाश यहां correct answer आपको बताना है तो यहां correct answer इसका हो जाएगा पश्चिमी बनास जो कि अरब सागर में जाकर गिरती है नेक्स्ट आता है question निम्ण में से भारत में सर्वस्रेष्ट संग मरमर कहां मिलता है संग मरमर की बात की जा रही है options देख लेते हैं मंद सौर, ग्वालियर, मकराना और राजसमंद चार options आपको दे रखे हैं और बहुत ही मसहूर जगा है वह संग मरमर के लिए तो यहां आपका correct answer हो जाएगा चौते question का option 3 मकराना में सबसे सर्वस्रेष्ट संग मरमर मिलता है अगला आपका आता है plaster of Paris के निर्माड में किस खनिज का उप्योग किया जाता है तो plaster of Paris का जो निर्माड होता है उसमें कौन सा खनिज का प्रियोग किया जाता है यहां चार options दे रखे हैं और चार options में से आपका एक answer correct होगा तो options हैं asbestos, घीया पत्थर, चूना पत्थर और जिप्सम चार options में से आपका correct answer क्या है plaster of Paris जो उसमें use होता है हमारा खनिज वह है जिप्सम जिप्सम को use करके plaster of Paris का निर्माड पिया जाता है नेक्स आता है भारत में सबसे दक्षिड भाग में इस्थित पहाडिया निम्ण में से कौन सी है सबसे दक्षिड भाग में इस्थित पहाडी कौन सी है तो यहां पलानी, अन्ना मलाई, कार्डमम और नीलगिरी चार options में से आपको यह correct answer बताना है तो यहां आपका एकदम से correct answer है कार्डमम की जो पहाडियां है, वो पहाडी है, वो सबसे दक्षिड में, दक्षिड भाग में इस्थित है नेक्स्ट आता है आपका question, जल में किसकी अधिकता से मिट्टी चारिय हो जाती है तो बताएंगे, options दे रखे हैं, गंधक अमल की अधिकता से, option 2 है, sodium carbonate की अधिकता से option 3 है, magnesium chloride से, option D है, यानि 4 है, calcium chloride से, चार options में से आपको correct answer चूच करना है तो इसका correct answer की तरफ चले हैं दोस्तों, तो यहां पर correct answer हो जाएगा, sodium carbonate की बजह से, अधिकता से, मिट्टी चारिय हो जाती है next question आता है, निम्लिखित राज्यों में से किस एक में नामचिक नामफुक कोईला छेत्र अविस्थित है यहां याद रखेगा, नामचिक, नामफुक कोईला छेत्र अविस्थित है, यहां नामचिक और नामफुक का बात किया गया है options देखते हैं, option है, अरुणाचल प्रदेश, मेगाले, मडीपूर और मिजूरम, चार options इसमें दे रखे हैं तो चार options में से आपका correct answer हो जाएगा, option अरुणाचल प्रदेश, एक नमबर का आपका correct answer हो जाएगा तो नामचिक और नामफुक कोईला छेत्र, अरुणाचल प्रदेश में इस्थित है, अगला प्रशना आता है, निमलिखित नगरों में से किस एक ने सरवाद सार्वत्रिक स्वचालन अनुशन धान के इंद्र इस्थापित किया है ओप्सन्स देख लेते हैं, ओप्सन है है हैदराबाद, चैन्नई, पुड़े और गुडगाउं, चार ओप्सन्स आपको इसमें दे रखे हैं, इसका correct answer आपको बता दे हैं, कि चैन्नई ने सार्वत्रिक स्वचालन अनुशन धान के इंद्र इस्थापित किया है तो दोस्तो इस वीडियो में 20 questions को समाहित किया गया है, आपको यदि वीडियो अच्छा लगता है तो like जरूर करें, चैनल को subscribe करें, अगर पहली बार budget कर रहे हैं तो और इसी तरह के और वीडियो पाने के लिए well icon जरूर दबाएं, जिससे के आने वाले वीडियो का notification आपक इसको जो position मिली हुई है, वा अदेश में कौन से इस्थान पर है, options देख लेते हैं, प्रथम, दृतिय, तरतिय और चतौर्थ, यानि कि चार options में से एक option आपका correct है, तो इसका एकदम से correct answer है, प्रथम हीरा उतपादन में, मद्य प्रदेश का प्रथम इस्थान है, next आता है 11 number question है, मद्य प्रदेश में मैगनी जुत्पादन के प्रमुख जिले कौन से हैं, तो मैगनी जुत्पादन जो MP में किया जाता है, वा कौन से हैं, options देख लेते हैं, option उज्जन और गुना, गुना, मुरेना, असोक नगर और रीवा, बाला घाट और छिंद वाड़ा, चार नेक्स आता है, भारत में विक्सित करने के लिए पहला आधुनिक उद्योग था, कौन सा पहला आधुनिक उद्योग भारत में विक्सित किया गया था, यह आपको बताना है, तो यहां पर options देख लेते हैं, option 1, iron and steel उद्योग, cement उद्योग, घरेलु उद्योग, engineering भारत में विक्सित करने के लिए पहला आधुनिक उद्योग था, नेक्स आता है, तबोबन और विष्णुगड जल विद्धुत परियोजना हैं, कहां इस्थित हैं, तो यहां options देखते हैं, option हमारे हैं, जल विद्धुत परियोजना के लिए, मध्यप्रदेश, उत्राख उत्तर प्रदेश, राजिस्थान, चार में से एक आपका करेक्ट आंसर है, तो इसका करेक्ट आंसर है, कि तपोबन और विष्णुगड जल विद्धुत परियोजना उत्तराखंट राज में अविस्थित हैं, नेक्स आंसर क्वेशन है, भारत के किस जल प्रपात को लोग जल प्रपात के तोर पर जाना जाता है, नेक्स आता है, निमलखित में से कौन सा सहर भारतिय मानक समय देशांतर के नजदीक है, जो सहर है वह कौन सा है, जो भारतिय मानक समय देशांतर के नजदीक है, ओप्शन्स देख लेते हैं, होशंगाबाद, मुरैना, गुना और ज तो देखते हैं इसका correct answer क्या है तो option इसका एक बिल्कुल सही है होशंगावाद जो है वो भारतिय मानक समय देशांतर के नजदीक है next आता है खारी मिट्टी में कौनसी बनस्पती उग सकती है आपको बताना है तो options देखते हैं सेवड गास सदाबहार पेड लवड अवरोती घास कंटीली जाडियां जो खारी मिट्टी होती है उसमें कौनसी बनस्पती उग सकती है तो यहां पर आपका correct answer हो जाएगा लवड अवरोधी घास जो के खारी मिट्टी में उग शक्ती है next आता है निम्ड मैंसे रेसम के कीडे पाले जाते हैं असोक के पेड़ पर साल के पेड़ निम के पेड़ पर या सहतूत के पेड़ पर बहुत ही general question है बहुत बार exams में पूछा जाने वाला या question है तो इसका सही answer हो जाएगा सहतूत के पेड़ पर रेसम के कीडे पाले जाते हैं अगला है तारापुर परमाडू बिजली घर देश में किस राज्य में देखे हैं गुजरात महाराष्ट राजिस्थान और उत्तर प्रदेश चार में से एक राज्य है correct answer की तरफ चलते हैं तो महाराष्ट में तारापुर परमाडू बिजली घर इस्थित है next आता है question number 19 है जन्गर्णा 2001 के अनुसार निम्न राज्यों में से किस एक में अधिक्तम महला साक्षरता दर है तो जन्गर्णा 2001 के अनुसार जो महला साक्षरता दर थी उसको देखते हैं options है मद्यप्रदेश, उडिशा, चत्तिसगड़ और राजस्थान यहां बात की गई है पास्ट की 2001 की तो उसमें किस राज्य में महला साक्षरता अधिक्तम रही थी तो यहां correct answer आपका हो जाएगा तो दुनिया भर में जो आम के उत्पादन होते हैं उसमें भारत का योगदान देखते हैं 40, 50, 60, 70 प्रतिसद में आता है दुनिया से relate किया गया है दुनिया से compare किया गया है तो यहां पर इसका correct answer देखते हैं तो 50 प्रतिसद आम दुनिया भर का भारत में भारत का योगदा तो दोस्तों यहां थे 20 questions जो आपके geography से related थे देश दुनिया से related थे यहां पर वीडियो अच्छा लगा हो तो like, share, comment जरूर करें, चैनल को subscribe करें, pass my bell icon को जरूर दबाएं, मिलते हैं, इसी तरह के और वीडियो के लिए हाजर होते हैं, तब तक के लिए नमस्कार